दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel basic pharmacy lecture में। तो आज जो हम वीडियो में लेके आए हैं, वो लेके आए हैं dark circle की क्रीम। इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे dark circle हटाए जाते हैं, कौन सी क्रीमें कब यूज़ करनी चाहिए। तो चलिए एक एक करके हम सारी क्रीमें देखेंगे। तो हमारी जो पहली क्रीम है उसका नाम है वी सी पंद्रह विटामिन सी क्रीम। ये क्रीम सिप्ला कंपनी द्वारा बनाई गई है और इसका यूज़ dark circle और काले धब्बे हटाने के लिए किया जाता है। अब नेक्स्ट जो हमारी क्रीम है वो है मामा अर्थ की bye bye dark circle cream. इस क्रीम का ब्रांड नेम भी मामा अर्थ है, जो कि मामा अर्थ कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। वहीं इसका यूज़ देखें तो ये भी काले धब्बे या काले निशान को हटाने के लिए यूज़ करी जाती है। आंखों के नीचे ब्लैक dark circle हो जाते हैं, ठीक है ना, काले धब्बे हो जाते हैं, हल्की सी झुर्रियाँ हो जाती है, उनमें ये यूज़ करी जाती है। अब नेक्स्ट जो हमारी क्रीम है वो है हिमालय की अंडर आई क्रीम। इस कंपनी का ब्रांड नेम हिमालय है, ठीक है, और इसका यूज़ भी काले धब्बे या आंखों के नीचे कालापन हटाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्रीम देखेंगे हम अपनी, वह है हमारी डेमलेन क्रीम। ये ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसका यूज़ देखें तो आंखों के नीचे काले धब्बे, काले निशान या झाइयाँ हटाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है हमारी eye kojic gel cream. Eye kojic gel cream ये आर क्योन द्वारा कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। इसका यूज़ आंखों के नीचे dark circle, काले धब्बे और झुर्रियाँ हटाने के लिए यूज़ की जाती है। नेक्स्ट जो हमारी क्रीम है वो है कोविजिट क्रीम। इसका जो ब्रांड है वो है माइक्रो गार्सिया। इसका यूज़ भी आंखों के नीचे dark circle और काले धब्बे हटाने के लिए किया जाता है।
नेक्स्ट है हमारी क्रीम ग्लैम पैक जेल। ये केपलर फार्मा द्वारा बनाई जाती है। इन सभी का यूज़ आँखों के नीचे काले धब्बे, काले निशान और हल्की झाइयाँ होने पे यूज़ किया जाता है। अब देखिए, कई बार ऐसा होता है कि हमें आँखों के नीचे खुजली होती है, ठीक है, रैशेस होती है, खुजली होती है, ईचिंग होती है। उस केस में पहले हमें ये क्रीमें ना लगा के हमारी जो क्रीम आती है वो क्वाड्रिडर्म आर एफ क्रीम आती है, इसको हमें यूज़ करना चाहिए आँखों के नीचे की साइड, ठीक है, ताकि हमारी ईचिंग या जो भी खुजली है वो ठीक हो सके। वो ठीक होने के बाद हम इन क्रीमों का यूज़ करेंगे। उससे पहले हमें क्वाड्रिडर्म आँखों के नीचे अच्छे से लगानी है, ठीक है। तो इसका जो ब्रांड नेम है वो है M S D. M S D company द्वारा ये बनाई जाती है। इसका यूज़ खुजली के लिए किया जाता है, ठीक है भाई। तो पहले अगर किसी का ईचिंग हो रही है तो ये क्रीम ना लगा के आप पहले क्वाड्रिडर्म की आर एफ क्रीम लगाओ। उसके बाद ईचिंग ठीक होने पे जो बताई गई क्रीम है उनका यूज़ किया जाए तो ही आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। तो ये थी भाई हमारी सारी डार्क सर्कल की क्रीमें। उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आई होगी। और हाँ, अगर किसी को ज़्यादा दिक्कत हो, ठीक है, किसी के ज़्यादा ही डार्क सर्कल हो, इन क्रीमों से आराम ना मिले, तो आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। हमारे चैनल को गाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, शेयर करो, ताकि आने वाली सभी इम्पोर्टेंट वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में अगली मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।